हेलो दोस्तों, welcome to main point study. तो आज हम करने वाले हैं कक्षा 10 के सामाजिक विज्ञान के, ठीक है, यानी ये हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए video है, term 1 के लिए जो 100 most important MCQ है ना, वो इस video में हम कवर करने वाले हैं, ठीक है। ये video मैं इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों के लिए पहले अपलोड कर चुका हूँ। जैसे ये सारे के सारे क्वेश्चन आपको हिंदी में दिखेंगे ना, तो उस वाली video में सारे के सारे क्वेश्चन इंग्लिश में है। डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दे रखा है, वो जाकर आप देख सकते हो। अगर आपके किसी दोस्त का भी इंग्लिश मीडियम है तो उसे भी सेंड कर सकते हो, ठीक है। मैंने जब इंग्लिश मीडियम की अपलोड करी थी तो बहुत सारे हिंदी मीडियम वाले बच्चे कह रहे थे सर आप हिंदी में अपलोड नहीं करोगे ना? मैंने कहा बिल्कुल हिंदी में भी करेंगे, ठीक है। तो ये हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए MCQ है। मैं आपको बता दूं इसमें हर टाइप के आपको MCQ मिलेंगे, पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन, असर्शन और रीजन, ठीक है। साथ में मैंने मैप भी इंक्लूड किया है। मैप के ऑल तो नाम इंग्लिश में है, बट don't worry, मैं आपको हिंदी में बताऊंगा नाम और फिर आपसे पूछूंगा भी। और याद रखना, इसे एज अ टेस्ट लेना, इसे एज अ टेस्ट भी लेना। मेरे कहने का मतलब अगर कोई क्वेश्चन मैं बोल रहा हूं तो ट्राई करना कि उसका आंसर आप पहले से गेस करके रखो कि इसका आंसर ये हो सकता है, इससे प्रैक्टिस हो जाएगी आपकी बहुत बढ़िया। वैसे तो मैं बता दूं, अगर आपने अभी तक MCQ की हमारी हर एक चैप्टर की मैं MCQ की video बना चुका हूं, वो नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वो जाकर देखना, बहुत बढ़िया तरीके से प्रैक्टिस हो जाएगी। अभी पूरा चैप्टर पढ़ने का अपने पास टाइम है नहीं, तो MCQ MCQ करके जाओगे तब भी आपकी एक्सपेक्टेशन से बहुत ज़्यादा अच्छे मार्क्स आएंगे। ये बात मैं आपको लिख कर दे सकता हूँ, जितना आपने सोचे नहीं होंगे ना उससे ज़्यादा मार्क्स आएंगे अगर सिर्फ आप MCQ, MCQ, MCQ देख कर चले गए तो, ठीक है। चलो जी, साइंस के भी करें और इंग्लिश के भी MCQ अपलोड करें, ये भी मैं आपको बता दूं, और sst के तो मिलेंगे मिलेंगे। तो चलो जी स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है हमारा कि वह राज्य है जहां पर लोगों, लोग जो हो वो निम्न कारणों से जुड़े हुए हो, जहां पर लोगों की समान भाषा हो, समान संस्कृति हो, समान बोली हो, पूर्वज समान हो, तो उसे क्या कहा जाता है? ए कल्पनादर्श, बी जनमत संग्रह, सी निरंकुशवाद या डी राष्ट्र राज्य। तो आपको पता है इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है जी राष्ट्र राज्य, ठीक है। राष्ट्र राज्य वो जमीन होती है जहां पर अलग अलग टाइप के, मतलब एक सेम लैंग्वेज हो, सेम कल्चर हो, सेम डिसेंडेंट हो, ये सारी की सारी चीजें। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 2, बड़ा इजी क्वेश्चन है। जूते बनाना किसका उदाहरण है? सेवा क्षेत्र का उदाहरण है, माध्यमिक यानी द्वितीयक क्षेत्र का उदाहरण है, ठीक है, माध्यमिक यानी द्वितीयक क्षेत्र समझ लेना। तीसरा प्राथमिक क्षेत्र या चौथा तृतीयक क्षेत्र का एग्जाम्पल है। तो आपको पता है जूते बनाना का मतलब क्या होता है, किसी चीज़ का विनिर्माण करना। रॉ मटेरियल से जब हम फिनिश गुड्स में कोई भी चीज़ बनाते हैं ना, कन्वर्ट करते हैं उसको यूजफुल थिंग में, तो उसको हम क्या कहते हैं, द्वितीयक क्षेत्र की क्रिया कहते हैं, ठीक है। इसको औद्योगिक क्षेत्र भी बोला जाता है, ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। डेयरी, मछली पालन, मछली पालना या मछली पकड़ना या वानिकी, फॉरेस्ट्री वगैरह, ये किसका उदाहरण है? सेवा क्षेत्र का, माध्यमिक क्षेत्र का, प्राथमिक क्षेत्र का, तृतीयक क्षेत्र का। अच्छा एक और बात बता दूं, मैं आपको बता दूं, इस वाली पीडीएफ के अंदर है ना आपको सारे के सारे चैप्टर जो है वो मिक्स मिलेंगे, ठीक है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ history के MCQ है या जियो के है, क्योंकि मैंने देखा है कि आराम से आप इजी तरीके से आंसर बता देते हो जब एक ही सब्जेक्ट का होता है, बट जब मैं मिक्स करूंगा ना तब थोड़ी खिचड़ी पकेगी, तब थोड़ा मज़ा आएगा करने में भी, ठीक है। तो इसका आंसर क्या है जी, मछली पालन या डेयरी वगैरह किसका उदाहरण है? तो ये आपको पता है, ये प्राथमिक क्षेत्र का। प्राथमिक क्षेत्र में क्या होता है, जब हम कोई भी चीज़ नेचर से लेकर उसका यूज़ करते हैं तो उसको प्राथमिक क्षेत्र में गिना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ये है हमारा अभिकथन और तर्क का प्रश्न है ये, यानी असर्शन और रीजन का क्वेश्चन है हमारा।
तो हमारा अभिकथन लिखा हुआ है कि श्रीलंका 1948 में आज़ाद हुआ। क्या ये बात सही है? बिल्कुल सही बात है, श्रीलंका जो था हमारा 1948 में आज़ाद हुआ था, ठीक है। तर्क लिखा हुआ है कि श्रीलंका का पहले सिलोन था, मतलब श्रीलंका को पहले सिलोन नाम से जाना जाता था। ओके, क्या ये बात सही लिखी हुई है? ये बात भी सही लिखी हुई है, बट याद है ना आपको अभिकथन और तर्क करने का क्या तरीका था। सबसे पहले आपको अभिकथन पढ़ना है, फिर तर्क पढ़ना है। जब दोनों सही निकल जाए तो आपको क्या करना है, दोनों के दोनों को कंपेयर करना है, यानी दोनों में कनेक्शन ढूंढना है। अगर कनेक्शन बन जाता है तो इसका मतलब है इसका आंसर है डी, और अगर कनेक्शन नहीं बैठता तो इसका आंसर है ई, ठीक है। तो इन दोनों में आप देखो, श्रीलंका जो है वो 1948 में आज़ाद हुआ और तर्क में लिखा हुआ है कि श्रीलंका का पहले नाम सिलोन था, ठीक है। अब आप बोलोगे सर कनेक्शन तो बैठ गया, ऊपर भी श्रीलंका की बात हो रही है, नीचे भी श्रीलंका की बात हो रही है, बट नहीं, दोनों में कनेक्शन नहीं है। पता है कनेक्शन का मतलब क्या होता है? मैं थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लूँगा क्योंकि मेरे को पता है बहुत सारे बच्चे इसी video को मतलब लेकर आए होंगे कि इस video के बाद हम sst खत्म कर देंगे, बस हो गई। तो इसलिए मैं सारी की सारी चीज़ें समझा भी रहा हूँ, ध्यान से सुनना। श्रीलंका 1948 में आज़ाद हुआ क्योंकि श्रीलंका का पहले नाम सिनो-, सिलोन था। क्या कनेक्शन बैठ रहा है? जब भी कनेक्शन ढूंढना हो ना, बीच में क्योंकि लगा के लाइन पूरी पढ़ दो। अगर लाइन बन गई तो ठीक है, नहीं बनी तो कनेक्शन नहीं है, ठीक है। तो इसलिए कनेक्शन नहीं बैठ रहा, तो इसका आंसर है डी। दोनों सत्य है, बट are और ए की सही व्याख्या नहीं करता, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 है कि भारत की भूमि, अ, भारत की भूमि उपयोग का पैटर्न जो है वो डैश है। क्या है? मिश्रित या मिश्रण, अ, बी जो है वो खेती है, सी जो है वो एक तरफा है, या डी आकर्षक है। तो मैं बता दूं इसका आंसर क्या है कि भारत की भूमि उपयोग का पैटर्न जो है ना वो क्या है, वो एक तरफा है, ठीक है। एक तरफा को इंग्लिश में लॉपसाइडेड बोलते हैं। क्वेश्चन आपको इंग्लिश मीडियम में देखने के लिए मिलेगा। अगर कभी कंफ्यूजन हो ना तो इंग्लिश का ये वर्ड पढ़ने ना, लॉपसाइडेड। भारत का याद रखना, भारत के भूमि उपयोग का जो पैटर्न है ना वो लॉपसाइडेड यानी एक तरफा है, यानी ज़्यादातर जो खेती है उस मतलब एक तरफा है। वैसे तो आप आगे जाओगे ना इलेवन ट्वेल्थ में या ग्रेजुएशन में जाओगे तब आपको पता चलेगा एक तरफा नहीं है, बट Class 10 के हिसाब से आपको यही याद रखना है कि हमारे भारत की भूमि का जो पैटर्न है वो एक तरफा है, लॉपसाइडेड है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो मिट्टी जो है डैश मृदा या मिट्टी भारत में सबसे व्यापक मिट्टी है, मतलब सबसे ज़्यादा फैली हुई है। तो ऐसी कौन सी मृदा है जो भारत में सबसे ज़्यादा फैली हुई है? लाल मिट्टी, काली मिट्टी, जलोढ़ मृदा या पीली मृदा। तो आपको पता ही है कि भारत में जो सबसे ज़्यादा फैली हुई है और वो सबसे ज़्यादा उपजाऊ भी है, ये भी बात याद रखना। भारत में सबसे ज़्यादा फैली हुई और भारत में सबसे ज़्यादा उपजाऊ जो मृदा है वो सी है, जलोढ़ मृदा। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 7, डैश मिट्टी थार रेगिस्तान में पाई जाती है। कौन सी मृदा थार रेगिस्तान में पाई जाती है? पीली मृदा, काली मृदा, हमारी शुष्क मृदा या खेती मृदा। तो खेती मृदा कौन सी होती है? तो देखो एलिमिनेट याद रखना आपको है ना, एग्जाम में एलिमिनेट भी करना है। जो आंसर बिल्कुल नहीं हो सकता उसको हटा दो। तो खेती मृदा तो क्या होती है? खेती मृदा कुछ, कुछ किसी टाइप की होती नहीं, अपन ने पढ़ा ही नहीं, तो डी तो हटा दो, ठीक है। अब देखो इसमें राजस्थान लिखा है या रेगिस्तान लिखा है, और राजस्थान वाला ही है थार डेजर्ट, तो आपको पता है ना। तो वहाँ पर क्या है, बंजर ज़मीन है, शुष्क ज़मीन है, तो इससे आप थोड़ा बहुत आइडिया लगा सकते हो कि शुष्क मिट्टी पर करके आ जाओ, ठीक है। ऐसा तरीका, वैसे इसका आंसर शुष्क मृदा ही है, बट हमेशा ऐसा तरीका काम नहीं करता, बट एटलीस्ट तुक्का भिड़ने से अच्छा है कि आप थोड़ा सा वाइज गैस मारो, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि प्राथमिक क्षेत्रों को डैश के रूप में भी जाना जाता है, यानी प्राथमिक क्षेत्र को और किस नाम से जाना जाता है, सेवा क्षेत्र, माध्यमिक क्षेत्र, कृषि क्षेत्र या औद्योगिक क्षेत्र। तो इसका आंसर आपको पता है, कृषि क्षेत्र भी बोला जाता है। कुछ बच्चों को एक ईजी लग रहे होंगे क्वेश्चन, अभी दोस्त थोड़ा नीचे आ जाओ, जब पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन आएंगे या थोड़े बढ़िया क्वेश्चन आएंगे ना, तब आप बोलोगे सर ये तो बुक से बाहर का है, पूरा भरोसा है मेरे को। कमेंट में दो तीन चीज, दो तीन बच्चों के तो पक्का कमेंट आएंगे सर ये बुक से बाहर का पढ़ा रहे हो आप, बट मैं बुक के अंदर का ही है, मैंने हर एक बॉक्स से, हर एक पिक्चर से, हर एक लाइन से बुक की MCQ बनाने की कोशिश करी है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, बड़ा इजी क्वेश्चन है ये, बेसिकली आपके इतिहास के पहले चैप्टर की पहली लाइन, लाइन ही लिख दी मैंने, ठीक है। लाइन क्या है कि 1848 में एक डैश फ्रांसीसी कलाकार थे, उस फ्रांसीसी कलाकार का नाम बताना है जिसने पिक्चर बनाई थी, कौन सी, आ, सामाजिक गणराज्यों से बने विश्व के जो मतलब बनाई थी ना, लोकतांत्रिक और सामाजिक गणराज्यों से बने जो विश्व की पिक्चर बनाई थी, चार अलग अलग प्रिंट की श्रृंखला बनाई थी। तो उस बंदे का क्या नाम था, उस कलाकार का क्या नाम था, ये आपको पता ही है, उनका नाम था जी फ्रेडरिक सॉर्यू। तो इसका आंसर क्या है, ए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर जो हमारा टेन है, जब हम प्राकृतिक संसाधनों का दोहन करके किसी वस्तु का उत्पादन करते हैं तो यह डैश गतिविधि में आता है। तो यह कौन सी गतिविधि है, सेवा क्षेत्र में आता है, द्रुतक क्षेत्र में आता है, प्राथमिक क्षेत्र में आता है या हमारा औद्योगिक क्षेत्र में आता है। तो जब हम नेचर से कोई चीज़ लेके उसका प्रोडक्शन करते हैं ना, तो वो किस में आता है, वो आता है जी हमारा प्राथमिक क्षेत्र में। जैसे कि ज़मीन भगवान की देन है, है ना, भगवान की देन है, नेचर की देन है, तो उसका हम यूज़ करके उस पर खेती करते हैं, तो वो प्राथमिक क्षेत्र में आता है। एक और बात बता रहा हूँ कि मैंने समझाने के लिए मैं थोड़ा सा धीरे समझा रहा हूँ, बट आप चाहो तो video की सेटिंग में जाकर टू एक्स करके फुल रफ्तार से video देख लो, कोई दिक्कत नहीं है, बट एक एक क्वेश्चन करा हुआ होना चाहिए। बीच में छोड़ दी video तो समझ लेना हो गया कल्याण, ठीक है, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं आपको बता दूं। और एक और बात बता दूं कि MCQ का हमारा टेस्ट भी होगा, ठीक है। तो MCQ का जो हमारा टेस्ट होगा वो आपका Main Point tech का जो चैनल है ना, उस पर लाइव टेस्ट होगा, ठीक है, तो वो भी जाकर आप देख सकते हो। चलो जी, अब आते हैं थोड़ा सा नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे हम। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इतावली कलाकार थे, ठीक है, ठीक है, जिसका नाम था गिसेपे मजीनी। 1807 में वो जिनेवा में पैदा हुए। अच्छा, ये भी इस, इस लाइन से भी आपके MCQ बन सकते हैं, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ठीक है, कि जो हमारे जो गिसेपे मजीनी थे वो कहाँ पैदा हुए थे, 1807 में पैदा हुए थे, जिनेवा के अंदर पैदा हुए थे वो, ठीक है। चलो आगे क्या लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है कि जब वो 24 साल के थे ना, तो मैं आपको बता दूं, पहली बात तो ये है कि उन्होंने बहुत छोटी उम्र में ही कार्बोनारी का एक गुप्त समाज संगठन था उसे ज्वाइन कर लिया था। उसके बाद है ना 1831 में उनको क्या किया था, एग्जाइल कर दिया था, देश निकाला दे दिया गया था। क्यों? क्योंकि उन्हें एक जगह पर क्रांति करी थी। कौन सी जगह पर क्रांति करी थी? कार्बोनारी, लिगोरिया, इटली या जर्मनी।
देखो साफ सीधी बात है, कार्बोनारी तो हो नहीं सकता क्योंकि कार्बोनारी तो एक गुप्त संगठन का नाम था, ऊपर ही लिखा है, तो ये हटा दो, एस एलिमिनेट करना है आपको, ठीक है। चलो वैसे इसका आंसर है लिगुरिया, लिगुरिया में उन्होंने आंदोलन वगैरह किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जीवाश्म ईंधन डैश संसाधनों का उदाहरण है। जीवाश्म ईंधन किन संसाधनों का उदाहरण है? पुनर्प्रयोज्य, ये जिसको बार बार यूज़ कर सकते हैं, संभावित हमारा रिजर्व या गैर पुनर्वीकरण मतलब पुनर्नवीकरणीय, ठीक है, इसमें मैंने सही से नहीं लिखा, पुनर्नवीकरणीय या पुनर्नवीकरणीय, तो ये जिसको दोबारा यूज़ नहीं कर सकते, आपको पता है ना, नॉन रिसाइकलेबल इंग्लिश में बोले तो, साइंस बच्चों की इंग्लिश में भी होगी, तो इसका आंसर है डी, ठीक है। इसको हम बार बार यूज़ नहीं कर सकते। जीवाश्म ईंधन में अपने फॉसिल फ्यूल जो ऐसे होते हैं ना, कोल, पेट्रोलियम, इनको बार बार यूज़ नहीं कर सकते एक बार यूज़ करने के बाद। क्वेश्चन नंबर 14 पे आते हैं। 14 लिखा हुआ है कि मिट्टी को क्षरण से बचाने को डैश कहा जाता है, यानी मिट्टी को इरोजन से बचा, इरोजन यानी आपको पता है मिट्टी की सबसे ऊपर वाली परत सबसे ज़्यादा उपजाऊ होती है, उसको एक जगह से दूसरी जगह जाने से रोकने के लिए जो एक प्रक्रिया का यूज़ किया जाता है उसको क्या कहते हैं? कृषि तकनीक, मृदा क्षरण, मिट्टी संरक्षण या मिट्टी की बचत। अब देखो मिट्टी की बचत तो बिल्कुल वेग है, बिल्कुल अलग सा लग रहा है, ये तो है ही नहीं, ठीक है। मृदा क्षरण तो मृदा क्षरण का ही तो बताना है हमें, मतलब उससे बचाने के लिए तो ये भी नहीं हो सकता। इसका आंसर मैं आपको बता दूं, मिट्टी संरक्षण है, इसको इंग्लिश में सॉइल कंजर्वेशन मेथड कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि सौर ऊर्जा डैश संसाधन का एक उदाहरण है। किस संसाधन का एक उदाहरण है? तो सौर ऊर्जा जो है हमारी वो एक नवीकरणीय संसाधन का उदाहरण है। नवीकरणीय संसाधन क्या होता है? जिसको हम बार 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 यूज़ कर सकते हैं, जो बार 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 बनती रहती है, ठीक है जी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। आप कुछ बोल रहे होंगे सर बी भी तो हो सकता है, ठीक है, रिसाइकलेबल भी तो है सौर ऊर्जा। अरे रिसाइकलेबल कैसे है? देखो मैं समझाता हूँ आपको। पुनर्प्रयोज्य का मतलब होता है जिसे हम बार बार यूज़ कर सकते हैं। मान लो आपने कोई एनर्जी, कोई है ना बैटरी सोलर एनर्जी से चार्ज करी, एक बार यूज़ करने के बाद क्या उसको बार बार यूज़ कर सकते हो बिना चार्ज करे? नहीं कर सकते ना, तो वो रिसाइकलेबल कैसे? वो नवीकरणीय है हमारा सौर ऊर्जा। हर दिन सूरज निकलता है, उसको रोक नहीं सकते आप, उसकी बैटरी, उसकी जो ए, मतलब रोशनी होती है या उसकी जो एनर्जी होती है उसका आप यूज़ कर सकते हो हर दिन, तो इसलिए वो एक नवीकरणीय संसाधन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 16, बेल्जियम में अधिकांश लोग कौन सी भाषा बोलते हैं? ये आपको पता है कि बेल्जियम में जो अधिकांश लोग हैं वो कौन सी डच भाषा बोलते हैं, अपने को इतना पता है डच भाषा बोलते हैं। कितने परसेंट लोग हैं जी? 59% लोग हैं, ठीक है। ब्रुसेल्स में कितने लोग हमारे बोलते हैं डच भाषा? सिर्फ 20% लोग। ये चीज़ें पता होनी चाहिए आपको, ठीक है। I hope ये वाला तो बहुत ईजी चैप्टर था, चैप्टर नंबर 1 है, पता होगा। नेक्स्ट चैप्टर की बात करते हैं, श्रीलंका में सबसे ज़्यादा बोलने वाली जा, बोले जाने वाली भाषा कौन सी है अपनी? मलयाली, तमिल, सिंहली या अपनी हिंदी? तो आपको पता है कि हमारे श्रीलंका के अंदर सबसे ज़्यादा लैंग्वेज बोलने वाले वो है सिंहली भाषा बोलने वाले, सिन्हाला भी बोला जाता है इसको, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एन एस एस ओ, ठीक है, इसका नाम जो है अब चेंज हो चुका है, तो उसका क्या नाम है? राष्ट्रीय नमूना कार्यक्रम, राष्ट्रीय सांख्यिकी अंग, राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय या राष्ट्रीय राष्ट्र, सी में लिखा है राष्ट्र, ठीक है, डी में लिखा है राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय। तो मैं आपको बता दूं इसका आंसर है जी क्या, इसका आंसर है डी, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस, ठीक है, डी है इसका आंसर, याद रखना। अब ये मत बोलना सर ये बुक में नहीं था, बुक में दिखा दूंगा ये आपको, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आपका एनएसओ जो है वो किस मंत्रालय के अंदर आता है, गवर्नमेंट की एक मिनिस्ट्री के अंदर आता है, तो किस मिनिस्ट्री के अंदर आता है? तो मैं आपको बता दूं वो आता है जी हमारा सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय में। तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है बी, ठीक है जी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ है कि, अ, ट्वेंटी लिखा हुआ है कि डैश उन गतिविधि, अ, को शामिल करता है जिसमें प्राकृतिक उत्पादों का विनिर्माण करके एक, अ, अच्छे, अ, दूसरे अन्य वस्तुओं में बदल दिया जाता है और इसे औद्योगिक गतिविधि भी कहते हैं। देखो साफ सीधी बात है, आप ये औद्योगिक गतिविधि सुनकर ही आप समझ गए होंगे कि इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। तो आपको पता है औद्योगिक गतिविधि या औद्योगिक क्षेत्र को हम द्वितीयक क्षेत्र भी कहते हैं, तो इसका आंसर बी है। ओके, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है कि कपास उगाना किसका उदाहरण है? कपास जो उगाए जाते हैं, रोज उगाती है, वो किसके अंडर आता है? तो आपको पता है कपास उगाना खेती है और खेती हमारा प्राथमिक क्षेत्र में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि परिवहन, भंडार, संचार, बैंकिंग, व्यापार ये किस में आता है? माध्यमिक यानी द्वितीयक क्षेत्र में, प्राथमिक क्षेत्र में, तृतीयक क्षेत्र में, औद्योगिक क्षेत्र में। तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है जी वो अपना सर्विस सेक्टर यानी तृतीयक क्षेत्र में आता है। ओके, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री की बात करते हैं। श्रीलंका में, अ, श्रीलंका जो है वो किस वर्ष स्वतंत्र हुआ? श्रीलंका जो है आपको पता ही है नाइनटीन फोर्टी एट में स्वतंत्र हुआ, ठीक है। श्रीलंका उससे पहले जो है वो भी अंग्रेजों का गुलाम हुआ करता था, ब्रिटिश का गुलाम हुआ करता था, ठीक है। आज़ादी के टाइम इसको है ना श्रीलंका नहीं सिलोन बोला जाता था, नाइनटीन सेवेंटी टू के अंदर इसका नाम चेंज होकर श्रीलंका पड़ा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, श्रीलंका सरकार किस वर्ष बहुसंख्यकवाद नियम या कानून के साथ सामने आई? तो ये आपको पता है कि नाइनटीन फिफ्टी सिक्स, उन्नीस सौ छप्पन के अंदर श्रीलंका की सरकार जो थी वो बहुसंख्यकवाद कानून लेकर आई थी, जिसमें हमारी जो माइनॉरिटी है उसके साथ भेदभाव हो रहा था। सिंहली भाषा को तो एकमात्र भाषा बना दिया, बुद्धिज़्म को प्रमोट किया जाने लगा। और तीसरा पॉइंट ये था जो सिंहली भाषा लोग बोलते थे ना उनको जॉब में और जो बच्चे थे उनको कॉलेज वगैरह में ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाने लगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, उसके बाद एक पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन है और पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन से रिलेटेड एक बात भी बताऊंगा, ध्यान से सुनना। पहले ये क्वेश्चन की बात करते हैं। नाइनटीन सेवेंटी से नाइनटीन नाइंटी थ्री के बीच है ना बेल्जियम की सरकार ने अपने संविधान में डैश संशोधन किए ताकि सारे के सारे लोग जो है वो साथ रह सके, ठीक है। कितने संशोधन किए? छः किए, चार किए, छः किए, तीन किए, इसको पाँच कर देते हैं। चलो इतना तो आपको पता चल गया होगा कि इसका आंसर अब छः नहीं हो सकता, है ना। वैसे मैं बता देता हूँ कि बेल्जियम की सरकार ने नाइनटीन नाइंटी, अ, नाइनटीन सेवेंटी से लेकर नाइनटीन नाइंटी थ्री तक अपने संविधान के अंदर चार बार संशोधन किया ताकि सारे के सारे लोग साथ में रह सकें। श्रीलंका में खून खराबा हुआ, गृह युद्ध हुआ, बट यहाँ पर बेल्जियम के नेताओं ने ऐसा नहीं होने दिया। अब आ जाओ इस पिक्चर पे।
ठीक है, अब जैसी मैं पिक्चर दिखाऊंगा ना आपको, आप बोलोगे सर जर्मेनिया। पहले क्वेश्चन सुन लो। मैक्सिमम बच्चे यही गलती करते हैं कि अच्छे से क्वेश्चन ही नहीं पढ़ते। ये देखो नीचे क्या लिखा हुआ है, नीचे लिखा हुआ है इस नदी का नाम बताइए। तो ये जो आपको रिवर दिख रही है इसका क्या नाम है, तो इसका नाम है जी राइन। ये राइन रिवर है। देखो इसमें भी एलिमिनेशन मेथड, जैसे सिंधु नदी तो हो नहीं सकता, भारत की रिवर है, नील भी नहीं है, राइन है, जंकी कोई रिवर नहीं है, तो इसका आंसर है जी बी, राइन। ठीक है, I hope ये बात आपको क्लियर हो गई हो। हाँ ये लेडी जर्मेनिया है बट <clears throat> river नहीं। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन है वही अभिकथन और तर्क वाला, असर्शन और रीजन वाला क्वेश्चन है अपना। स्थानीय सरकार महत्वपूर्ण है, क्या ये बात सही है? बात सही है, दावा सही है एकदम। कारण लिखा हुआ है कि लोगों को अपने इलाके की समस्या या में समस्या का बेहतर ज्ञान है, वह स्थानीय स्तर पर अपनी समस्याओं का समाधान कर सकते हैं। क्या ये बात सही है? ये बात भी सही है। अब देखो दोनों में कनेक्शन ढूंढते हैं बीच में क्योंकि लगा के। स्थानीय सरकार महत्वपूर्ण है क्योंकि लोगों को अपने इलाके की समस्याओं के बारे में अच्छे से पता होता है, ज्ञान होता है और वो अपनी समस्याओं को स्थानीय स्तर पर ही निपटा देते हैं, इसलिए स्थानीय सरकार महत्वपूर्ण है। क्या ये बात सही है? ये बात एकदम सही है। लोकल लीडर बनाए इसलिए जाते हैं ताकि वो अपने लोकल प्रॉब्लम को नॉर्मली सुलझा दे। अगर आपके पार्क के अंदर कोई बल्ब खराब हो गया तो आप पीएम को लेटर थोड़ा ना लिखोगे कि हाँ जी बल्ब खराब हो गया नया लगवाने आ जाओ, है ना, या सीएम को थोड़ा ना लिखोगे, आप तो एमएलए को बोलेंगे लगवा भाई। तो ये समझ आ गया ना। तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है डी, दोनों सही है और दोनों एक दूसरे की सही व्याख्या करता है। क्वेश्चन नंबर 28 की बात करते हैं कि जर्मनी के झंडे का रंग क्या है। ये आपको पता ही है, जर्मनी के झंडे का रंग है ब्लैक रेड गोल्ड। और मैं आपको बता दूं कि जो लाल है, सफ़ेद और नीला है, ये आपके फ्रांस के झंडे का कलर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, I C A R. I C A R की फुल फॉर्म क्या है? ठीक है, Indian Council of Agriculture and Research, और हिंदी में बोले तो भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद। इसका आंसर है बी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। देखो इसमें भी एलिमिनेशन मेथड यूज़ करते थे। वामनिकी का मतलब होता है एरोनॉटिकल, तो ये तो हो नहीं सकता था, स्पेस की बात कर रहे हैं। ठीक है, और स्पेस के बारे में इसमें तो पढ़ा नहीं, ये तो साइंस का है, तो sst में तो होगा नहीं, तो ये नहीं है इसका आंसर। अंतर्राष्ट्रीय भी नहीं है क्योंकि इंडियन है ये, तो इसका आंसर बी है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि चंपारण आंदोलन बिहार में कब शुरू हुआ था। तो मैं आपको बता दूं चंपारण जो आंदोलन था, आप, आप ये भी बोल सकते हो सर ये तो चैप्टर नंबर टू है हिस्ट्री का, नहीं, हाँ, और चैप्टर नंबर टू तो आ नहीं रहा, नहीं, बेसिकली हिस्ट्री का चैप्टर नंबर टू नहीं है, ये अपना जो है एग्रीकल्चर है, यानी चैप्टर नंबर फोर है आपके भूगोल का। इसका आंसर है नाइनटीन सेवनटीन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। भारत में दो डैश उत्पादक क्षेत्र है, मतलब दो ऐसी जगह है भारत में जहाँ पर डैश फसल है ना बहुत ज़्यादा बड़े लेवल पे उगाई जाती है, उस फसल का नाम बताना है। ठीक है, वो जगह कौन सी है? एक तो उत्तर पश्चिम में गंगा सतलुज का मैदान और दूसरा दक्कन की काली मिट्टी का जो क्षेत्र है वहाँ पर। ठीक है, तो अब ये बताओ कि उस कौन सी फसल है जो इस एरिया में उगाई जाती है। देखो एक बात मैं आपको बहुत अच्छे से समझा रहा हूँ, बहुत ध्यान से सुनना। जहाँ भी गंगा सतलुज प्लेन लिखा आ जाए ना, समझ जाना जी वो जो है उस फसल का नाम गेहूं ही है, वीट है उस फसल का नाम। ठीक है, तो इसका आंसर क्या है? ए है। नेक्स्ट है कि मूंगफली जो है वो किस टाइप की फसल है? खरीफ है, रबी है, जैद है या ग्रीष्मकालीन फसल है?
तो मैं आपको बता दूं जो आपकी मूंगफली है ना वो एक खरीफ क्रॉप है, ठीक है, यानी ए है इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि असर्शन और रीज़न है, अभिकथन और तर्क वाला क्वेश्चन है। अच्छे से डाले मैंने अभिकथन और तर्क, तो बिल्कुल अच्छे से कि भाई अभिकथन और तर्क में तो कोई दिक्कत नहीं रहनी चाहिए। अभिकथन लिखा हुआ है कि मूंगफली एक खरीफ क्रॉप है, क्या बात सही है? यह बात एकदम सही है, ऊपर वाले क्वेश्चन में तो देखा है। कारण लिखा हुआ है कि बाजरा रेतीली मिट्टी और उथली काली मिट्टी में अच्छे से बढ़ता है या अच्छे से उसकी खेती होती है। क्या ये बात सही है? ये बात सही है, बट दोनों का आपस में कोई लेना देना ही नहीं है। हमें क्योंकि लगाने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि ऊपर मूंगफली के बारे में लिखा है, नीचे बाजरा के बारे में, तो क्या लेना देना। लाइनें दोनों सही है, तो इसका मतलब जब दोनों लाइनें सही होती है बट कनेक्शन नहीं होता, तो इसका आंसर है ई। अच्छा एक और बात बता रहा हूँ मैं, ऐसा नहीं है मैंने ई बोल दिया तो आप एग्जाम में बोलो कि कनेक्शन नहीं बैठ रहा तो ई पे लगा दो। अरे ऑप्शन पढ़ लेना, मेरे मैंने ऑप्शन ई में ये लिखा है कि दोनों सही है बट दोनों का आपस में कोई लेना देना नहीं है, आर ए की सही व्याख्या नहीं करता, ये बात लिखी होनी चाहिए, ठीक है। चलो नेक्स्ट है जी, फ्रांस की रूपक का नाम क्या है? फ्रांस की रूपक का जो नाम है वो है जी मारियान, ठीक है, याद रखना, फ्रैंकेनिया नहीं है। कुछ बच्चे कह रहे हैं सर फ्रैंकेनिया, अरे मैंने खुद बनाया ये मेरे क्या कहते हैं दिल की भावना है, मैंने खुद ही नाम बनाया है फ्रैंकेनिया, कुछ नहीं होता फ्रैंकेनिया, आर्मेन मारियान है इसका नाम। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, अभिकथन और तर्क वाला क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से सुनना। अभिकथन लिखा हुआ है कि जैविक खेती बहुत प्रचलन में है, आजकल ज़्यादा जैविक खेती हो रही है, क्या बात सही है? ये बात सही है। कारण लिखा हुआ है कि जैविक खेती में किसान रासायनिक और उच्च खुराक का उपयोग करता है, रासायनिक खेती में वो केमिकल वगैरह का उपयोग करता है, क्या बात सही है? बात एकदम गलत है। मैं आपको बता दूं जैविक खेती में मैन्योर का यानी खाद वगैरह का यूज़ किया जाता है, केमिकल वगैरह का यूज़ नहीं किया जाता, ठीक है। तो सिर्फ हमारा अभिकथन सही है, तो इसका मतलब है अभिकथन सही है लेकिन हमारा आर जो है रीज़न जो है वो गलत है, तो इसका आंसर होगा ए। नेक्स्ट आते हैं कि ये ये वाला बढ़िया क्वेश्चन है, ये बॉक्स में से है, चैप्टर नंबर वन के इतिहास के बॉक्स में से है ये, ओके। अब लिखा हुआ क्या है कि हमारे ग्रिम फेरी टेल्स का नाम आपने सुना होगा, ग्रिम ब्रदर्स दो भाई थे, जैकब और वेलम ग्रिम्स। एक जो हुआ था हनाऊ में पैदा हुआ थे दोनों के दोनों, और एक हुआ था 1785 में और एक हुआ था 1786 में पैदा। दोनों की दोनों किस बंद किस चीज़ की पढ़ाई कर रहे थे? इतिहास की, कानून की, संस्कृति की या निरंकुशता की। तो मैं आपको बता दूं ये दोनों के दोनों पढ़ाई कर रहे थे अपने कानून की, लॉ की पढ़ाई कर रहे थे, लॉ की स्टडी कर रहे थे। ये पिक्चर आपको दिख रही होगी। अब अब देखो पहले आंसर बताने की कोशिश मत करना, कुछ बच्चे बोलेंगे फ्रेडरिक सॉरी, क्वेश्चन तो सुन लो। क्वेश्चन ये है कि ऊपर आपको ईसा मसीह दिख रहे हैं, है ना, और बहुत ही स्वर्गदूत वाले एंजल्स वगैरह दिख रहे हैं, ठीक है, और वो ना नीचे की तरफ इसको देख रहे हैं। तो ये किस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है? ये रिप्रेजेंट करता है राष्ट्रों के बीच बिरादरी, बिरादरी नहीं बंधुत्व होना चाहिए इसका आंसर, ठीक है, बंधुत्व लिख दूं क्या? चलो समझ गए ना आप, मैं लिख नहीं यार टाइम वेस्ट होगा लिखूंगा तो, क्योंकि हिंदी में कन्वर्ट करना पड़ेगा फिर। तो इसका आंसर बंधुत्व है, समझ गए ना, दोस्ती नहीं है, बंधुत्व मतलब भाईचारा होता है, राष्ट्रों के बीच भाईचारे को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। चलो समझ गए ना आप, इसलिए मैं पीडीएफ देने के लिए कभी एग्री नहीं करता, क्योंकि एक दो मिस्टेक हो जाती है और यहाँ पर मैं करवा देता हूँ सही, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। राष्ट्रवाद की पहली स्पष्ट अभिव्यक्ति 1789 में किस क्रांति के साथ हुई? फ्रेंच क्रांति, जर्मन क्रांति, इंडियन क्रांति या अमेरिकन क्रांति? तो आपको पता है इसका आंसर है फ्रेंच क्रांति। 1789 में फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ला पात्रिया का विचार का अर्थ क्या है? मातृभूमि, पितृभूमि, नागरिक या राजा, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं ला पात्रिया का जो विचार है इसका अर्थ है आपकी पितृभूमि। ये बेसिकली फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद आई थी ये बात। और ला सिटोयन का क्या मतलब है? तो ला सिटोयन का मतलब है अपना नागरिक, इसका आंसर है सी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 41 कि 1789 में फ्रांसीसी क्रांति के बाद निम्नलिखित में से कौन सा परिवर्तन आया? फ्रांस का एक नया झंडा आ गया, फ्रांस की न्यू लैंग्वेज फ्रांसीसी मतलब फ्रांस की जो लैंग्वेज है वो फ्रांसीसी कर दी गई, साथ में स्टेट जनरल का नाम जो है वो चेंज करके नेशनल असेंबली कर दिया गया, या उपरोक्त सभी। इसका आंसर है उपरोक्त सभी, ठीक है। सारी की सारी चीज़ें करी गई थी, ये जो ऊपर भी तीनों की तीनों बोली है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, राष्ट्रवादी भावनाओं को विकसित करने में भाषा ने भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। रूसी कब्जे के बाद डैश भाषा को स्कूल से बाहर कर दिया गया <clears throat> और रूसी भाषा को हर जगह थोपा गया। तो मैं आपको बता दूं <clears throat> ये टॉपिक कौन सा, पहले तो ये बात कर लेते हैं। आपको याद होगा मैंने आपको बताया था प्रैप की कंट्री ने जब अपने नेपोलियन बोनापार्ट को हटा, हरा दिया था ना, तो हर कंट्री को कुछ ना कुछ मिला था और हमारे रशिया को पोलैंड का पार्ट मिला था और उसने अपनी लैंग्वेज पोलिश लैंग्वेज पर थोपना स्टार्ट कर दिया और पोलिश लैंग्वेज को स्कूल से बाहर निकालने की कोशिश करी। बच्चों को ये बोला पोलिश लैंग्वेज नहीं पढ़नी, तो इसका आंसर है पोलिश, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्रांतिकारियों ने आगे घोषणा की कि डैश के लोगों का, वो मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है। क्रांतिकारियों ने यह घोषणा की थी कि उनका मिशन यह है कि यूरोप के लोगों को क्या करना है, लिबरेट करना है, डेस्पोटिज्म से, निरंकुशवाद से निकालना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, पिक्चर आपको दिख रही होगी, तो इस पिक्चर को किसने बनाया है? तो ये भी जर्मेनिया की पिक्चर आपको पता है और ये फिलिप वेट ने बनाई है पिक्चर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, नेपोलियन बोनापार्ट के शासक का दोष, यानी नेपोलियन बोनापार्ट है ना, वो जो शासन कर रहा था उसकी कुछ कमियां बताओ। ए लिखा है उसने कर बढ़ा दी, सेंसरशिप लगा दी, बी लिखा है, सी लिखा है कि उसने लोगों को सेनाओं में भर्ती करने के लिए मजबूर किया। तो बेसिकली तीनों बातें करी थी, इसलिए आंसर जो नीचे लिखा है उपरोक्त सभी लिखा है, तो उसका आंसर है डी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, इस पिक्चर का क्या नाम है, महिला का नाम क्या है? तो महिला का नाम तो जर्मेनिया है और इस पिक्चर का नाम है द फॉलन जर्मेनिया, ठीक है। इसका आंसर है बी। अगर बुक आप उठाओ तो ये ज़रूर चेक करना। वैसे याद होगा मैंने Revision video बनाई थी हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए भी, जिसमें मैंने चैप्टर के अंदर से बताया था कि हर एक पिक्चर किसने बनाई है, हर एक पिक्चर का मतलब क्या है, हर एक पिक्चर जो है उसमें किस बंदे को दिखाया गया है। ओके, चलो तो इसमें इसका देख लेना पेंटर कौन था, ठीक है। वैसे मैं बता सकता हूँ बट आप अगर खुद देखोगे तो आपको लर्न रहेगा अच्छे से, ठीक है, क्योंकि जब टेस्ट लूँगा मैं आपका Main Point tech वाले चैनल पे तो फिर पूछूंगा आपसे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं 47 कि उस युद्ध का नाम बताइए जिसमें नेपोलियन बोनापार्ट यूरोपीय शक्तियों से परास्त हो गया था। तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है जी बैटल ऑफ वाटरलू, यानी इसका आंसर है सी। 1815 में हुआ था बैटल ऑफ वाटरलू। इससे पहले 1813 में भी एक लिप्जिगो की लड़ाई हुई थी, बट वो उसमें हारा था, बट कुछ कुछ एरिया हारा था, पूरा जो है वो वाटरलू की लड़ाई में हारा था, ठीक है। कुछ बच्चों का ये भी डाउट रहता है। नेक्स्ट पॉइंट है कि एल ए जो होता है वो किस चीज़ को मापने की इकाई होती है? तो एल ए जो होता है वो कपड़े को नापने की इकाई होती है। एक नंबर में पक्का क्वेश्चन आएगा ये। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि जब डैश ज़ोलवरीन का गठन हुआ, कौन से साल में ज़ोलवरीन का गठन हुआ, ज़ोलवरीन को कौन से साल में बनाया गया था? तो ज़ोलवरीन को 1834 में बनाया गया था। याद रखना बच्चे है ना, ज़ोलवरीन को और कुस्तुनतुनिया की जो संधि है उसको लेकर हमेशा कंफ्यूज रहते हैं। कुस्तुनतुनिया की संधि दो साल पहले यानी 1832 में हुई थी, ठीक है, जिसमें हमारे ग्रीस को इंडिपेंडेंस मिली थी, यूनान को यानी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, ओक की पत्ती का ताज डैश का प्रतिनिधित्व करता है, किस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है ओक की पत्ती का ताज? तो वो वीरता को रिप्रेजेंट करता है, हीरोइज्म को रिप्रेजेंट करता है। जर्मेनिया जो है अभी ऊपर वाली पिक्चर में हमने देखा था ना, जल्दी से दिखा देता हूँ मैं आपको, ये देखो ओक की पत्ती आपका वो पहना हुआ है, ताज पहना हुआ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं अपन। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ज़ोलवरीन का गठन जो है वो आ, सबसे पहले कि किसकी पहल पे हुआ था, क्वेश्चन ये पूछा गया, और बाद में जर्मन राज्य ने भी इसमें शामिल हो गए थे। तो मैं आपको बता दूं कि प्रशिया ने, या बोलूँ प्रूशिया ने इसको बनाया था, ठीक है, प्रूशिया ने इनिशिएट कर किया था सबसे पहले ज़ोलवरीन के लिए, तो इसका आंसर है सी। नेक्स्ट है कि ये बताओ कि वाटरलू की जो लड़ाई हुई थी ना, उसके बाद कौन सी संधि पर हस्ताक्षर हुए थे? तो ये मैं ऑप्शन दिखाता हूँ आपको। ए कुस्तुनतुनिया की संधि, बी जो है वो हमारा वियना की संधि है, सी जो है वो संघ का अधिनियम, और डी जो है इनमें से कोई नहीं। कुछ बच्चे जो ऐसे होंगे जिनको अगर ये क्वेश्चन नहीं आता होगा ना, तो मैक्सिमम बच्चे तुक्का भिड़ेंगे ए, बट मैं आपको बता दूं इसका आंसर है बी, ठीक है। वियना की संधि, कुस्तुनतुनिया की संधि 1832 में हुई थी, ग्रीस की इंडिपेंडेंस के लिए, यूनान की इंडिपेंडेंस के लिए, वो अलग है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा वियना की संधि का प्रभाव नहीं था? तो वियना की संधि में बर्बन डायनेस्टी को रिस्टोर किया गया था, फर्स्ट पॉइंट ये तो किया गया था, बट हमसे पूछा है जो नहीं किया गया था। थर्ड लिखा हुआ है कि फ्रांस ने उन क्षेत्रों को खो दिया जिसमें नेपोलियन ने जिस एरिया पर कब्जा किया था अपने टाइम में, ये भी बात हुई थी। रूस को पोलैंड का पार्ट मिला, ऊपर हमने देखा था कि पोल रशिया ने जो था, रशियन जो मिलिट्री थी उन्होंने पोलैंड की लैंग्वेज जो है उसको हटाने की कोशिश करी, कब करी? जब उसने उस पर कब्जा कर लिया था, तो रूस को पोलैंड मिला था। इसका आंसर है जी बी। एक्चुअल में है ना, वो जो जीते थे ना प्रेप की कंट्री है, उन्होंने एक चीज़ को ना चेंज नहीं किया, किस चीज़ को 39 जर्मन स्टेट के परिसंघों को वैसे का वैसे रह दिया, बट इसमें लिखा है बदल दिया गया, जो कि गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 54। थोड़ा सा मेरे को फीवर हो रहा है बट करवाना बहुत इंपॉर्टेंट है।
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि डैश ने गसेपे मजीनो को हमारी सामाजिक व्यवस्था का सबसे खतरनाक दुश्मन बताया। किसने गसेपे मजीनी को हमारी व्यवस्था का, सामाजिक व्यवस्था का सबसे खतरनाक दुश्मन बताया? पता ही है, ड्यूक मेटरनिक। मैंने आपको बोला था इस बंदे के बारे में एक चीज़ याद रखो, ये बहुत बोलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि हैब्सबर्ग जो अधिराज्य था उसको एक तरह से ऑटोनॉमी जो थी वो हंगेरियन से कब मिली थी, ठीक है, कब हैब्सबर्ग शासकों को हंगेरियन से थोड़ी सी स्वायत्तता मिली थी? तो इसका आंसर है जी 1867, ए है इसका आंसर, ठीक है। इस पिक्चर में जो बंदा है उसका नाम बताना है, तो ये है नेपोलियन। ये ये 1813 की जो लाइप्जिग की वॉर थी ना उसी को दिखाया गया है और इसको एक डाकिया की तरह दिखाया गया है। और ये पीछे से जो गिर रहे हैं ना ये बेसिकली वो चीज़ें हैं, वो एरिया है जिस पर उसने कब्जा किया था, नाम लिखा हुआ है इस पर देखो, तो इसका आंसर है बी नेपोलियन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कौन सी मृदा जो है उस वो सबसे ज़्यादा पा, पानी को रोक सकती है, होल्डिंग वाटर होल्डिंग कैपेसिटी जिसमें सबसे ज़्यादा होती है, तो इसका आंसर है जी काली मृदा, सी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, भारत में जो कितनी प्रतिशत भूमि जो है उस पर मैदान है, तो भारत की 43% भूमि पर मैदान है, इसका आंसर है डी। नेक्स्ट की बात करते हैं कि भारत का टोटल भौगोलिक क्षेत्रफल कितना है, तो इसका आंसर है 3.28 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर, तो इसका आंसर है सी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि बेल्जियम में सबसे ज़्यादा बोले जा, देखो ध्यान से सुनना, मैंने भी अभी देखो जल्दबाजी कर दी थी। बेल्जियम की राजधानी में कौन सी भाषा सबसे ज़्यादा बोली जाती है, तो इसका आंसर क्या है, इसका आंसर है जी फ्रेंच, 80% लोग। श्रीलंका क्या है, एक डैश देश है, कौन सा देश है, बड़ा देश है, द्वीपीय देश है, महाद्वीप देश है, या इनमें से कोई नहीं, तो इसका आंसर है जी कि वो एक द्वीपीय देश है, मतलब उसके आसपास पानी पानी है, आइलैंड कंट्री है वो एक। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, यहाँ भी रखा है क्वेश्चन है कि ये बताओ निम्नलिखित में से कौन सी मृदा कपास उगाने के लिए सबसे आदर्श है, सबसे आइडियल सॉइल है कपास उगाने के लिए, रिगुर सॉइल, लेटराइट सॉइल, रेगिस्तानी सॉइल या अपनी पहाड़ी सॉइल या पहाड़ी मृदा। तो मैं आपको बता दूँ इसका आंसर है रिगुर सॉइल, ठीक है। वैसे तो मैं आपको बता दूं कॉटन जो है सबसे अच्छा ब्लैक सॉइल पे उगाया जाता है और ब्लैक सॉइल को ही या काली मृदा को ही रिगुर सॉइल कहा जाता है, ये चीज़ याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि विश्व में फलों और सब्जियों का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है, भारत, चीन, इंडोनेशिया, अमेरिका। तो इसका आंसर है चीन। सबसे ज़्यादा जो है फ्रूट और वेजिटेबल चाइना में उगाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि हमारी पहली पंचवर्षीय योजना का मुख्य फोकस क्या था, औद्योगिक सुधार, भूमि सुधार, सॉफ्टवेयर सुधार या ये सभी। देखो पहली बात तो यह है सी तो हो नहीं सकता, ठीक है, सॉफ्टवेयर सुधार नहीं था क्योंकि उस टाइम सॉफ्टवेयर थे ही नहीं। डी भी नहीं हो सकता फिर, तो इसका आंसर ए या बी में से होगा और इसका आंसर है बी, ठीक है, क्योंकि उस टाइम हमारी इंडस्ट्री भी इतनी डेवलप नहीं थी तो हमने भूमि सुधार पर ज़्यादा ध्यान दिया, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन 65 कि श्वेत क्रांति जो है वो किससे रिलेटेड है, तो श्वेत क्रांति जो है वो दूध प्रोडक्ट से रिलेटेड है, ठीक है, इसको ऑपरेशन फ्लड भी बोला जाता है। चलो वर्गीस कुरियन का नाम सुना है आपने, अमूल का नाम सुना है, बेसिकली इसी के बाद बनी थी या इसी में बनी थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी कृषि की प्रणाली का वर्णन करता है जहाँ एक बड़े क्षेत्र में एक फसल उगाई जाती है, मतलब एक जो फसल है वो बहुत बड़े लेवल पे उगाई जाती है, तो उसको हम क्या कहते हैं? तो इसका आंसर है जी वृक्षारोपण कृषि या रोपण कृषि, ठीक है, इसको हम रोपण कृषि कर देते हैं, ठीक है। ये बागवानी जो है वो तो किसी भी तरीके के उसको उगाने को कहते हैं बागवानी, तो इसका आंसर है जी बी रोपण कृषि, ठीक है। रोपण कृषि का मतलब क्या होता है? प्लांटेशन, जब बहुत बड़े लेवल पे एक ही टाइप की फसल उगाई जाती है तो उसको रोपण कृषि कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी रबी फसल है? ठीक है, चावल, बाजरा, ग्राम या कपास। तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है जी ग्राम। ग्राम जो है वो एक राबी क्रॉप है, राबी फसल है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, भूदान ग्रामदान आंदोलन किसके द्वारा शुरू किया गया था? अल्लूरी सीताराम राजू, विनोबा भावे, जे एल नेहरू या गांधी जी। बहुत ईजी क्वेश्चन है ये, ठीक है, और बहुत सारे बच्चे इसमें गलती करके आ सकते हैं। इसका आंसर है जी बी विनोबा भावे। और भूदान ग्रामदान आंदोलन को और किस नाम से जाना जाता था? तो मैं आपको बोलूँ इसको रक्त रहित क्रांति के नाम से भी जाना जाता था, क्योंकि इसमें खून खराबा नहीं हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, अभिकथन लिखा हुआ है कि चाय की खेती वृक्षारोपण कृषि का एक उदाहरण है। क्या ये बात सही है? ये बात एकदम सही है, ठीक है। बेसिकली चाय की जो, जो फसल है आपने देखा होगा, चाय जो है सबसे ज़्यादा असम में उगाई जाती है, ये बात याद रखना। और असम में क्या होता है, बहुत बड़े लेवल पे, बहुत बड़े एरिया पे एक ही फसल उगाई जाती है चाय की, तो इसलिए वो एक वृक्षारोपण कृषि का एग्जाम्पल है। सही बात लिखी हुई है। और यही बात देखो कारण में भी लिखी हुई है, है ना, चाय की फसल बड़े क्षेत्र में उगाई जाती है। तो देखो साफ पता कनेक्शन ढूंढ, देखो अभिकथन, अब मैं देखो चाय की खेती वृक्षारोपण कृषि का एक उदाहरण है, क्योंकि चाय की खेती बहुत बड़े बहुत बड़े क्षेत्र में उगाई जाती है, कनेक्शन बैठ रहा है, इसलिए तो हम चाय को एक वृक्षारोपण कृषि कहते हैं, क्योंकि बहुत बड़े लेवल पे उगाई जाती है। तो इसका आंसर है डी कि दोनों सही और दोनों का आपस में लेना देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि चावल एक प्रधान फसल है, यानी इंडिया में बहुत ज़्यादा, भारत के अंदर चावल जो है, भारत समझ जाना है, भारत लिखा हुआ है मैंने, मैं इसलिए बोल रहा हूँ, लिख दूँ क्या भारत, चलो छोड़ो यार टाइम लग जाएगा। भारत के अंदर जो चावल है वो एक प्रधान कृषि है, मतलब सबसे ज़्यादा चावल खाए जाते हैं। बी लिखा, कारण लिखा हुआ है कि अधिकांश भारतीय चावल नियमित रूप से इतनी मात्रा में खाए जाते हैं कि यह मानक आहार की प्रमुख हिस्सा बनता है। बेसिकली चावल जो है वो एक प्रधान कृषि इसलिए है क्योंकि भारत के अंदर अधिकांश लोग चावल खाते हैं, और यही बात देखो कारण में भी लिखी है, तो इसका मतलब दोनों सही और दोनों का आपस में लेना देना है, तो इसका आंसर होगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि अभिकथन लिखा हुआ है फसल उत्पादन में जैव रासायनिक प्रयोग होता है, ठीक है, यानी जो फसल उगाने के लिए ज़्यादातर लोग जो है वो केमिकल वगैरह का भी उपयोग करते हैं, सही बात है, करते हैं। कारण लिखा हुआ है फसलों को तेज़ी से उगाने के लिए जैव रसायनों का इनपुट की खुराक का उपयोग किया जाता है, ये बात सही है, ये बात भी सही है। कनेक्शन ढूंढो, फसलों में जैव उत्पादकों का जैव रसायनों का प्रयोग किया जाता है क्योंकि फसलों को तेज़ी से उगाने के लिए जैव रसायनों का इनपुट का उपयोग होता है, सही बात है ये, और दोनों में कनेक्शन भी बैठ रहा है। एक्चुअल में केमिकल का यूज़ इसलिए होता है ताकि प्रोडक्शन जो हो ज़्यादा अच्छा हो, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा, दोनों सही और दोनों का आपस में लेना देना है, डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अभिकथन लिखा हुआ है, चाय बगान श्रम प्रधान कृषि, यानी चाय के बगानों में आपने देखा होगा बहुत सारे लोगों की ज़रूरत पड़ती है। आपने देखा होगा कभी भी आप टीवी वगैरह में भी देखते हो तो बहुत सारी लेडियाँ जो होती है वो पत्तियाँ तोड़ के अपने बैग्स में फिल करती हैं। तो यानी चाय जो है वो एक श्रम प्रधान कृषि है। कारण लिखा हुआ है गेहूँ भारत की दूसरे सबसे बड़ी अनाज की फसल है। बात तो ये भी सही लिखी है बट दोनों का आपस में लेना देना नहीं है। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा ई, दोनों सही है बट दोनों का आपस में लेना देना नहीं है, क्योंकि ऊपर चावल, चाय और नीचे गेहूं की बात हो रही है। ठीक है, जब बिल्कुल ही अलग हो तो समझ जाना कोई लेना देना नहीं है। अब जो दो MCQ देख रहे हो ना आप नीचे, बहुत ही ज़्यादा ईजी है बट बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजिंग है, ध्यान से सुनना। क्या लिखा हुआ है अभिकथन में? कृषि प्राथमिक गतिविधि है। क्या ये बात सही लिखी हुई है? ये बात एकदम सही लिखी हुई है। अच्छा, कृषि प्राथमिक गतिविधि क्यों है? क्योंकि कृषि के अंदर हम नेचर से चीज़ें लेकर, ठीक है, चीज़ों का प्रोडक्शन करते हैं, उस पर खेती करते हैं, और इसीलिए हम कृषि को एक प्राथमिक गतिविधि मानते हैं। क्या यही बात लिखी हुई है कारण में? नहीं, ये बात नहीं लिखी हुई कारण में। इस कारण में लिखा हुआ है कि भारत की दो पर टू थर्ड जो जनसंख्या है वो कृषि में लगी हुई है। ये बात सही लिखी हुई है बट इसका अभिकथन से कोई लेना देना नहीं है। तो इसलिए इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा ई, दोनों सही है पर दोनों का आपस में लेना देना नहीं है। समझ आया ना? देखो, अगर आपको कभी कंफ्यूजन हो ना, खुद अभिकथन का कारण बनाने की कोशिश करना, ठीक है, खुद सोचना कि इसका कारण क्या हो सकता है। कृषि प्राथमिक गतिविधि है क्योंकि कृषि के अंदर हम नेचर से चीज़ें लेकर किसी चीज़ का प्रोडक्शन करते हैं। समझ आ गया? चलो अब इसका डाउट जो है वो अच्छे से क्लियर होगा नेक्स्ट क्वेश्चन में। ठीक है, ऊपर वाले का तो समझ आ गया ना, ई है इसका आंसर, दोनों सही है पर दोनों का आपस में लेना देना नहीं है। अब ये सुनो, जो हमारी अभिकथन लिखा है, दावा लिखा हुआ है, एक ही बात है, अभिकथन दावा, भारत की प्राथमिक गतिविधि कृषि, यानी भारत में सब, देखो ऊपर वाली लाइन और इस वाली लाइन में बहुत डिफरेंस है। उसमें लिखा था कि भारत जो कृषि है वो एक प्राथमिक गतिविधि है, सही बात है। नहीं, ये वाला लिखा हुआ है, इसमें लिखा हुआ है कि भारत में प्राथमिक गतिविधि कृषि, यानी सबसे ज़्यादा कृषि करी जाती है। ठीक है, मतलब सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ है, सबसे इंपॉर्टेंट जो क्रिया है, गतिविधि है, वो कृषि है। क्यों? क्योंकि भारत में टू थर्ड जनसंख्या कृषि करती है। अब सही है और अब दोनों का लेना देना भी है, तो इसलिए इसका आंसर होगा डी, दोनों सही है और दोनों का आपस में लेना देना है। समझ आया ना? I hope समझ आया हो। नहीं तो अगर मैंने MCQ की video बनाकर दे रखी है डिस्क्रिप्शन में हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए भी, तो वो जाकर आप देखोगे तो आपके जो डाउट है वो बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है अभिकथन, वृक्षारोपण भी एक प्रकार की व्यवसायिक खेती है। सही बात है, वृक्षारोपण या हम कह सकते हैं रोपण कृषि, जो प्लांटेशन होता है बहुत बड़े लेवल पे खेती करी जाती है, उसको व्यवसायिक कृषि इसलिए कहते हैं क्योंकि उसे बेचा जाता है। वाणिज्यिक कृषि भी बोल सकते हैं इसको। आपकी बुक में वाणिज्यिक कृषि लिखा है बट समझ ही जाओगे आप, वाणिज्यिक और हमारी व्यवसायिक खेती का मतलब एक ही होता है। इसमें क्या होता है कि जो खेती करी जाती है वो बेचने के लिए करी जाती है। ठीक है, तो ये बात सही लिखी हुई है। और जो कारण लिखा हुआ लिखा है खरीफ की फसल अक्टूबर से दिसंबर तक सर्दियों में बोई जाती है। पहली बात तो ऊपर की लाइन से इसका कोई लेना देना नहीं, और दूसरी बात कारण गलत लिखा हुआ है क्योंकि खरीफ नहीं है वो रबी क्रॉप है जो कि अक्टूबर से लेकर दिसंबर में बोई जाती है। तो इसका आंसर है सिर्फ अधिकतम सही है, लेकिन हमारा आर जो है यानी कारण जो है वो गलत है, तो इसका आंसर होगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, उसके बाद फिर नॉर्मल MCQ आएंगे, फिर हम मैप पे जाएंगे।
लिखा हुआ है कि राजस्थान बाजरा का सबसे बड़ा उत्पादक है, ये बात सही लिखी हुई है, बिल्कुल सही लिखी हुई है। अभिकथन जो है एकदम सही है। कारण लिखा हुआ है कि मक्का की फसल जिसका उपयोग भोजन और चारे के रूप में किया जाता है, बिल्कुल सही बात है, बट इसका राजस्थान के बाजरे से कोई लेना देना नहीं है, तो इसलिए दोनों सही है, बट दोनों का आपस में लेना देना नहीं है, तो इसका आंसर है ई। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ यार कि बेल्जियम जो है वो किस महाद्वीप में स्थित है? तो बेल्जियम जो है वो हमारा यूरोपीय महाद्वीप में स्थित है, आपको पता ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि बेल्जियम की राजधानी का क्या नाम है? तो आपको पता ही है कि जो बेल्जियम की राजधानी है उसका नाम क्या है, ब्रुसेल्स। और याद रखना कि ब्रुसेल्स के अंदर हमारे यूरोपियन यूनियन, चलो ये नेक्स्ट क्वेश्चन यही लिखा हुआ है। अच्छा, तो यूरोपियन यूनियन का मुख्यालय कहाँ पर है वो आपको मैंने बता ही दिया, ब्रुसेल्स के अंदर है, क्योंकि वहाँ पर बहुत ज़्यादा शांति है, इसलिए यूरोपियन यूनियन का हेडक्वार्टर वहाँ पर बनाया गया। बहुत बड़ी बात है, पूरे यूरोप का, यूरोपियन यूनियन का जो हेडक्वार्टर है ब्रुसेल्स में ही होना बहुत बड़ी बात है, ठीक है। चलो इंडिया में बहुत कम है, मैं आपको बता दूँ, हेडक्वार्टर तो है ही नहीं बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशन के, ठीक है, रीजनल ऑफिस है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अभी कथन लिखा हुआ है कि भारतीय संविधान की मूल संरचना में परिवर्तन करना सरल है। ये बात एकदम गलत लिखी हुई है, बहुत टफ है अगर आपकी मूल संरचना, संविधान की मूल संरचना में चेंज करना चाहो। और कारण लिखा हुआ है भारत में मजबूत केंद्र सरकार है, ये बात सही है, ये बात एकदम सही है, भारत में सही में केंद्र सरकार जो है वो मजबूत है, तो यानी सही तो दोनों है बट दोनों का आपस में कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। आ, मैंने क्या बोला था, अगर कभी दिक्कत हो तो अभिकथन का कारण बनाने की कोशिश करा करो, ठीक है। तो इसका आंसर क्या है, इसका आंसर है जी ई, दोनों सही है पर दोनों का आपस में लेना देना नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन लिखा हुआ है कि भारत में कुल 22 अनुसूचित भाषाएं हैं, ये बात सही है, जो कि शेड्यूल 11 में लिखी गई है। ऐसा क्यों किया गया है, इतनी सारी भाषाओं को हमने अनुसूचियों में क्यों रखा है? ताकि भारत की विविधताओं का सम्मान हो। क्या यही बात लिखी हुई है कारण में? बिल्कुल सेम बात लिखी हुई है कारण में। तो दोनों सही है और दोनों का आपस में लेना देना भी है। कारण जो है अब अकेले पढ़ने की जरूरत ही नहीं, क्योंकि जो मैंने बोला कारण में, जो आ, आ, हमारे अभिकथन का कारण हो सकता है वही लिखा है कारण में भी, तो इसलिए दोनों सही है और दोनों का आपस में लेना देना है। इससे एक और चीज़ बता दूँ मैं आपको कि भारत की कोई भी, कोई भी नेशनल लैंग्वेज नहीं है, ठीक है। मैं आपको हिंदी में समझा रहा हूँ, मैक्सिमम लोग आप हिंदी में समझ रहे हो, बट हिंदी भी हमारी राष्ट्रभाषा नहीं है। एक तरह से आप कह सकते हो ऑफिशियल लैंग्वेज है हिंदी इंग्लिश, बट राष्ट्रभाषा नहीं है। इंडिया की कोई राष्ट्रभाषा नहीं है, इसलिए क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको हिंदी बोलनी नहीं आती, बट वो भी उतने ही भारतीय हैं जितने कि मैं और आप, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि क्वेश्चन नंबर 83, वर्तमान और भविष्य के उपयोग के लिए प्राकृतिक संसाधनों को बनाए रखना और आर्थिक विकास करना, इसे हम क्या कहते हैं? इसे कहते हैं दी सतत पोषण विकास। पोषण की स्पेलिंग थोड़ी गलत लिखी हुई है, मात्रा वगैरह की दिक्कत है क्योंकि हिंदी में टाइप नहीं हो रहा था, बट I hope आपको पता हो कैसे लिखते हैं, सतत पोषण विकास, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर 84 पे आते हैं। कम डैश कम लागत पर भोजन प्रदान कर गरीबों, गरीब लोगों को पोषक स्तर को बनाए रखने में मदद करता है। एक सिस्टम है जिसमें क्या होता है, गरीबों को थोड़े कम प्राइस पे खाना दिया जाता है, तो सिस्टम को क्या बोला जाता है? तो मैं आपको बता दूं, इस सिस्टम को बोला जाता है पीडीएस, सार्वजनिक वितरण प्रणाली, हिंदी इंग्लिश में बोले तो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। इसका आंसर है बी। ओके, क्वेश्चन नंबर 85 पे आते हैं। औसत आय को डैश के रूप में भी जाना जाता है। औसत आय को किस रूप में जाना जाता है तो मैं आपको बता दूं, औसत आय जो होती है एवरेज इनकम, उसको पर कैपिटा इनकम यानी प्रति व्यक्ति आय भी बोला जाता है। नेक्स्ट है कि बीएमआई का क्या मतलब होता है, फुल फॉर्म क्या होती है बीएमआई की, तो वो होता है बॉडी मास इंडेक्स। फॉर्मूला पता है ना, नीचे कमेंट बॉक्स में बताना मेरे को कि बीएमआई को निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात है, अब कुछ बच्चे बोल रहे होंगे सर ये बीएमआई का फॉर्मूला भी होता है क्या, ये ऐसे मत करना यार, ये पता होना चाहिए कि बीएमआई का फॉर्मूला क्या है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, इसमें से सार्वजनिक सुविधा कौन सी नहीं है। बहुत ध्यान से क्वेश्चन पढ़ना है, नहीं है। तो पहला लिखा हुआ है बिजली, दूसरा लिखा हुआ है सड़कें पुल, तीसरा लिखा हुआ है निजी स्कूल और चौथा लिखा हुआ है सरकारी अस्पताल। इसमें से तीनों चीज़ें जो स्टार्टिंग के दो और लास्ट का जो डी पॉइंट लिखा हुआ है ना, वो पूरा का पूरा गवर्नमेंट के कंट्रोल में होता है, बट निजी स्कूल जो होते हैं वो प्राइवेट अथॉरिटी के होते हैं। तो इसका आंसर है सी, वो गवर्नमेंट के टोटली कंट्रोल में नहीं होता। क्वेश्चन नंबर 88 की बात करते हैं कि दुनिया भर के देशों में जीवन की गुणवत्ता को मापने के लिए अच्छा तरीका डैश की तुलना करना है। मनी पावर का, मानव विकास सूचकांक का, सकल राष्ट्रीय आय का या सतत विकास का। तो इसका आंसर है जी बी, मानव सूचक, मानव विकास सूचकांक, जिसको एच डी आर बी यानी ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स भी बोलते हैं या ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट भी बोलते हैं, ठीक है। इसका आंसर है बी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, एसईडी की फुल फॉर्म क्या है, सतत आर्थिक विकास। इसको सतत पोषण विकास भी आप लिख सकते हो, बस सतत आश, आ, आ, सतत आर्थिक विकास है क्योंकि S E D full form English में बता देता हूँ, सस्टेनेबल इकोनॉमिक डेवलपमेंट, ठीक है, तो इसलिए विकास आएगा। चलो नेक्स्ट है कि यूएनडीपी द्वारा प्रकाशित जो मानव विकास रिपोर्ट होती है ना, उसमें हम साक्षरता दर, स्वास्थ्य स्थिति और डैश का आकलन करते हैं। किसका आकलन करके तुलना करते हैं, वो है जी अपना प्रति व्यक्ति आय, ठीक है। तो इसका आंसर है बी। ए नहीं है, निजी स्कूल की संख्या से कोई लेना देना नहीं है, तो इसलिए इसका आंसर है बी। ओके, अब आप है ना नीचे कमेंट बॉक्स में बताना कि यूएनडीपी की फुल फॉर्म क्या है। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि विकास मापदंड में आमतौर पर शामिल है, क्या शामिल है? जब हम विकास के मापदंड मतलब दूसरी कंट्री से कंपेयर करते हैं कि कितना विकास होना नहीं हो रहा, तो सबसे पहले हम क्या चीज़ करते हैं, इसमें देखो एक लिखा है कि आमतौर पर, आमतौर पर लिखा हुआ है, तो इसलिए इसका आंसर आय है, बट अगर आमतौर ना लिखा होता ना तो इसका आंसर डी होता। ये सभी स्वतंत्रता भी सम्मान भी, बट मेन चीज़ जो होती है वुमेन सिक्योरिटी और वुमेन सेफ्टी, ये सारी की सारी चीज़ें होती है। बट इसमें आमतौर पर हम पैसा ही देखते हैं। हम अमेरिका को एक डेवलप कंट्री विकसित देश क्यों मानते हैं, क्योंकि उसके पास पैसा है। भारत को विकासशील क्यों मानते हैं, क्योंकि इसके पास इतना पैसा नहीं है अपने पास, ठीक है। चलो है, बट अब पॉपुलेशन के हिसाब से देखोगे तो ज़्यादा जो है वो रिच, ज़्यादा इकोनॉमिक डेवलपमेंट अमेरिका का माना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है कि आईएमआर का अर्थ क्या है, आईएमआर की फुल फॉर्म क्या होती है, इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट, जिसे हिंदू हिंदी में कहते हैं शिशु मृत्यु दर, ठीक है। इसका आंसर है ए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि एनएसओ की पूर्ण रूप क्या है, ठीक है। NSSO national sample survey organisation, जिसको इंग्लिश में बोला जाता है और हिंदी में राष्ट्रीय नमूना सर्वेक्षण संगठन बोला जाता है। लास्ट क्वेश्चन, फिर मैप पे आएंगे।
क्वेश्चन लिखा हुआ है कि भारत में सबसे बड़ा रबड़ का उत्पादक कौन सा राज्य है? वो है जी, आपको पता है कि जो हमारा रबड़ है ना वो भूमध्य सागरीय जो रेखा है ना उसके आसपास सबसे अच्छा उगता है, और हमारे भूमध्य सागर ऊपर पड़ती है तो हमारे भारत का सबसे नीचे वाला राज्य है केरला, और केरला के अंदर सबसे ज़्यादा उगाया जाता है अपना रबड़। और बाकी स्टेट के भी जो याद रखने आपको सबसे ज़्यादा कौन कौन से स्टेट में, जैसे गन्ना जो है वो यूपी में उगाया जाता है, ठीक है, और जो अपना कॉटन है यानी रुई जो है, कपास जो है वो गुजरात में उगाया जाता है। सारे याद होने चाहिए। मैप की video भी मैं अपलोड कर चुका हूँ, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वो देख लेना। बड़ा आ जाते हैं जी मैप पे, ठीक है, मैप के MCQ पे आ जाते हैं। वैसे मैंने मैप को एक्सप्लेन करके ट्रिक के साथ समझाया है, उसकी video आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। चलो जी, तो सबसे पहले तो बताना है कौन से टाइप की सॉइल है, ठीक है। अगर आपने मैप नहीं भी कर रखा ना तो मैं आपको देखो सिंपल सीधी बात बताता हूँ, ये कौन सा राज्य है। सबसे पहले तो एक चीज़ आपको क्लियर होनी चाहिए, हर एक राज्य पता होना चाहिए कि कौन सा राज्य कहाँ पर है। तो ये आपको पता है कौन सा है, ये जी है अपना जम्मू कश्मीर, ठीक है। जम्मू कश्मीर में क्या है, पहाड़ है, ठीक है। तो मैं आपको बता दूँ इसका आंसर है फॉरेस्ट एंड माउंटेनियस सॉइल, जिसको हिंदी में क्या बोला जाता है, पर्वतीय मृदा, ठीक है। पर्वतीय है यानी वन और पर्वतीय मृदा कहा जाता है, ठीक है। एरिड मृदा का मतलब होता है शुष्क मृदा, काली मृदा का मतलब काली मृदा ही होता है, लेटराइट का भी मतलब लेटराइट ही होता है, ठीक है। नेक्स्ट है कि ये वाली कौन सी मृदा है, ठीक है, तो इसका आंसर क्या है, इसका आंसर है जी एरिड सॉइल। एरिड सॉइल का मतलब होता है शुष्क मृदा। राजस्थान वाला एरिया मार्क है देखोगे तो आप, तो यहाँ पर रेतीली मिट्टी पाई जाती है, इसलिए शुष्क मृदा है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, ये जो है ये कौन सी मृदा है, तो ये है जी अपनी लाल और पीली मृदा। याद रखना बच्चे क्या करते हैं, लाल और पीली मृदा और अपनी जो हमारी लेटराइट मृदा उसमें कंफ्यूज रहते हैं। तो याद रखना लेटराइट मृदा जो है वो एल, एल से यानी लोअर, ठीक है, लो, लो कर लो, एल से यानी लो, यानी लो यानी कम, कम एरिया को कवर करती है। तो ये जो है ना ये है लेटराइट का, बहुत कम एरिया कवर करती है, तो इसलिए इसका आंसर है बी। बट जो हमारा रेड एंड येलो सॉइल है वो ज़्यादातर एरिया कवर करके रखती है, ठीक है। तो ऐसे याद रख सकते हो। अब ये ट्रिक है मैंने जो बताई है आपको, ऐसे और भी ट्रिक बताई है मैंने, वो आप डिस्क्रिप्शन में video दे रखी होगी, वो देख सकते हो। और ये कौन सी सॉइल है, आपको एक चीज़ पता चल रही होगी, ये सबसे ज़्यादा फैली हुई है, देखो यहाँ भी फैली हुई है गुजरात, और ये, ये यहाँ असम तक फैली हुई है, फिर यहाँ वाला एरिया, तो ये इंडिया की सबसे ज़्यादा फैली हुई सॉइल है। और ये है जी एलुवियल सॉइल, जिसको हम जलोढ़ मृदा भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, थोड़ा नीचे कर लेते हैं इसे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ये कौन सी टाइप की सॉइल है, तो याद रखना ये देखो गुजरात का एरिया कवर कर रही है, और मैंने आपको बताया था गुजरात में सबसे ज़्यादा कॉटन उगाया जाता है, और कॉटन जो है सबसे ज़्यादा कौन सी मिट्टी पे अच्छा उगता है, तो इसका आंसर है जी अपना ब्लैक सॉइल, काली मृदा पे, ठीक है। I hope ये सारे के सारे क्वेश्चन आपको समझ आए हो, ठीक है। समझ आने से ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि आपको बेसिकली रिवाइज हुआ हो, ठीक है, आपको अच्छे से क्लियर हुआ हो। बाकी इसका और भी टेस्ट लेने का ट्राई करेंगे। मेन पॉइंट जो टेक वाला चैनल है उसको सब्सक्राइब कर लेना, और भी हमारे चैनल है जैसे Main Point Gaming हो गया, अभी तो छोड़ दो भाई, एग्जाम हो जाए फिर करेंगे, क्योंकि अभी तो टाइम ही नहीं मिल रहा है यार आपके लिए। दो दो तीन तीन चार चार बजे तक मतलब पूरा ट्राई कर रहा हूँ कि रिग्रेट ना हो मेरे को, जब आपकी एग्जाम निकल जाए तो मेरे को ये ना लगे यार मैंने अपनी तरफ से बेस्ट नहीं दिया।
तो मैं अपनी तरफ से आपको बेस्ट देना चाहता हूँ, ठीक है। तो इसलिए ही अभी कुछ भी नहीं है, सीधा Main Point Study वाले चैनल पे फोकस है। बाकी जो हमारा Main Point tech का चैनल है उसको सब्सक्राइब कर लेना, लाइव टेस्ट वहीं पर होंगे, ठीक है। बाकी और भी चैनल है जैसे Unique World हो गया, ठीक है, और हमारा व्लॉगिंग चैनल हो गया, उस पर अभी तक मतलब अपलोड करा है, बट नौ दस video अपलोड करी है, बहुत अलग अलग चीज़ें अपलोड करी है। और दिल्ली के अंदर मैं अलग अलग जगह जाता हूँ तो वहाँ की video वगैरह बनाता हूँ, जैसे हुमायूं टॉम की video वगैरह भी बनाई थी मैंने, तो आप जाकर देख सकते हो, ठीक है। सब चैनल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। बाकी कोई भी दिक्कत हो आपको किसी भी चीज़ से रिलेटेड hindi मीडियम वाले बच्चों को, तो नीचे कमेंट कर देना। टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पर आपको notes वगैरह सारे मिल जाएंगे। वेबसाइट, अच्छा ये भी बात बता दूँ, notes चाहिए हो तो सीधा website पे जा सकते हो आप, गूगल पे जाके लिखना, गूगल पे, यूट्यूब पे नहीं, Main Point Study एंटर मारना, आपके सामने website हो जाएगी। notes डाउनलोड करो hindi में, हैंड रिटन है, पीडीएफ डाउनलोड करो, प्रिंट करो, MCQ देखो, MCQ प्रिंट करो, फ्री है सब कुछ, सब कुछ फ्री है, एक भी पैनी पे नहीं करनी है आपको, ठीक है। कुछ बच्चे, कुछ ऐसे हमने देखे हैं जो पढ़ाई को <laughs> बिज़नेस बना रहे हैं, ये मोटिव कभी भी नहीं है, और पैसा कमाना कभी मोटिव था ही नहीं, ठीक है। मैंने आपको बता दूं, कुछ ऐसे आपने यूट्यूबर देखे होंगे जो जिनके सब्सक्राइबर नहीं होते ना हज़ार, तो वो छोड़ देते हैं क्योंकि उनको पैसे नहीं मिलते। मैंने तेरह हज़ार सब्सक्राइबर तक, मैं बता दूं, एकदम ज़ीरो इनकम थी मेरी, कुछ भी इनकम नहीं थी, कभी चैनल सब्सक्राइब वो ही नहीं था, मोनेटाइज ही नहीं था, बट फिर भी मैंने video डाली। मेरे को भरोसा था कि मेरा चैनल मोनेटाइज नहीं होगा, मैंने फिर भी video डाली। क्यों? क्योंकि बच्चों की रिस्पॉन्सिबिलिटी आ गई थी। तो इसलिए सब कुछ फ्री है, Main Point Study बनाई इसलिए यार आपको सब कुछ फ्री में प्रोवाइड करने के लिए, ठीक है। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट video में। कोई अगर एडवाइस हो आपके पास दूसरे बच्चों के लिए कि बच्चे ऐसे ऐसे करेंगे तो उनका थोड़ा ज़्यादा प्रॉफिट होगा, तो वो एडवाइस भी आप नीचे डिस्क्रिप्शन में लिख सकते हो, ठीक है। बाकी नेक्स्ट video के लिए स्टे ट्यून, तब तक के लिए thank you so much. जय हिंद, जय Bharat, Vande Mataram. Thanks for your support, bye bye.